नमस्कार, Sai Son Study Zone में आप सभी लोगों का स्वागत है। और आज के अध्ययन का विषय है श्री सुंदरकांड, जो रामचरितमानस का पंचम भाग है। ये प्रसंग बहुत ही खूबसूरत है और इसमें एक माँ और बेटे के बीच का संवाद है, जिसमें माता जो है पुत्र को आशीष दे रही है। मानव जीवन में आशीर्वाद या आशीष या फिर ब्लेसिंग से बढ़कर कोई चीज़ नहीं होती है। कोई भी इंसान अपनी जीवन में कितना तरक्की कर रहा है, ये इस बात पर निर्भर करता है कि उसे अपने बड़ों से, अपने पड़ोसियों से, अपने समाज से कितना आशीष मिला हुआ है। और कोई भी इंसान अपने जीवन में कितना पीछे जा रहा है, वो सफलता को प्राप्त नहीं कर पा रहा है, इसके पीछे भी ये कारण है कि जिन जि, जिस समाज में वो रहता है, जिन लोगों के बीच में वो रहता है, वो लोग उससे कितने दुखी हैं या फिर उसे कितना कम आशीर्वाद मिल पाया है। तो लोगों से गुजारिश है कि अपने जीवन में जिस तरह से बैंक बैलेंस करते हैं, रुपया इकट्ठा करते हैं, उसी तरह से आशीर्वाद का संग्रह भी मानव जीवन में बहुत मायने रखता है। तो आशीर्वाद इकट्ठा करें, लोगों के साथ प्रेम से व्यवहार करें, लोगों का सम्मान करें और आशीर्वाद ही आपको जीवन में सफलता की ऊंची से ऊंची सीढ़ी पर चढ़ने में सहायक के रूप में सिद्ध होता है। तो श्री रामचरितमानस के सुंदरकांड का ये प्रसंग है, जो कि दोहा संख्या 16 के बाद में जिक्र आता है। श्री हनुमान जो माँ जानकी को मिलने के बाद, उनको सुकून पहुंचाने के बाद, जब माता सीता अशोक वाटिका में कष्टों से घिरी रहती हैं और रावण की कैद में होती हैं, उस समय श्री हनुमान मसीहा के रूप में प्रकट होते हैं और श्री राम का गुणगान कर कर सीता माता को सुकून पहुंचाते हैं। बहुत उन्हें आनंद आता है और दुख की घड़ी में सुख की लौ जगाने की कोशिश करते हैं श्री हनुमान। उसी दरमियान माँ सीता श्री हनुमान से प्रसन्न होकर उन्हें क्या आशीष देती हैं और इस आशीष को प्राप्त कर कर हनुमान जी पर कैसा प्रभाव पड़ता है, इस चीज़ को हम लोग अभी पढ़ेंगे। तो आइए इसकी शुरुआत करें। अजर अमर गुणनिधि सुत होहु, करहु बहुत रघुनायक छोहु, करहु कृपा प्रभु अस सुनि काना, निर्भर प्रेम मगन हनुमाना। इसका भावार्थ क्या होता है, इसको हम लोग थोड़ा पढ़ते हैं। हे पुत्र, तुम अजर अमर और गुणों के खजाने से परिपूर्ण हो जाओ। श्री रघुनाथ जी तुम पर बहुत बहुत कृपा करें, प्रभु ऐसा कृपा करें। इस बात को कानों से सुनते ही श्री हनुमान जी प्रेम पूर्ण मगन हो गए, पूर्ण प्रेम से मगन हो गए। आइए इसको कविता के जैसा, गीत के जैसा प्रयास करते हैं इसको प्रस्तुत करने का। अजर अमर गुण निधि सुत होहु, अजर अमर गुण निधि सुत होहु, करहूँ बहुत रघुनायक छोहु, अजर अमर गुण निधि सुत होहु, करहूँ बहुत रघुनायक छोहु, करहूँ कृपा प्रभु अस सुनिकाना, करहूँ कृपा प्रभु अस सुनिकाना, निर्भर प्रेम मगन हनुमाना, निर्भर प्रेम मगन हनुमाना, करहूँ कृपा प्रभु अस सुनिकाना, करहूँ कृपा प्रभु अस सुनिकाना, करहूँ कृपा प्रभु अस सुनिकाना, निर्भर प्रेम मगन हनुमाना। धन्यवाद।